देखिए, कोई भी संस्था नियम के अनुकूल चलती है। bihar विधानसभा का नियमावली बना हुआ है, अनुच्छेद 179 में स्पष्ट शब्दों में लिखा हुआ है कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष पर यदि अविश्वास प्रस्ताव लगता है तो जिस समय में सदन में यदि उनके विरुद्ध मतदान होगा तो वो आसन पर नहीं बैठ सकते हैं, चेयर पर नहीं बैठ सकते हैं।
12 तारीख को फ्लोर टेस्ट होना है सरकार का और awadh bihari choudhary अध्यक्ष हैं, उन्होंने साफ तौर से मना किया है कि मैं इस्तीफा नहीं दूंगा। बात करेंगे हमारे साथ डिप्टी स्पीकर हैं बातचीत के लिए उनसे कि आखिरकार अध्यक्ष का कहना है कि इस्तीफा नहीं देंगे, कैसे देख रहे हैं आप?
अब देखिए, कोई भी संस्था नियम के अनुकूल चलती है। bihar विधानसभा का नियमावली बना हुआ है, अनुच्छेद 179 में स्पष्ट शब्दों में लिखा हुआ है कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष पर यदि अविश्वास प्रस्ताव लगता है तो जिस समय में सदन में यदि उनके विरुद्ध मतदान होगा तो वो आसन पर नहीं बैठ सकते हैं, चेयर पर नहीं बैठ सकते हैं। चूँकि 12 तारीख के राज्यपाल जी का अभिभाषण है तो अभिभाषण सेंट्रल हॉल में होगी। सेंट्रल हॉल में अभिभाषण के बाद पुनः जब सदन bihar विधानसभा में सदन जब चालू होगी तो उस समय में सबसे पहले अब जो अब अविश्वास प्रस्ताव पर इनको मूव होगा तो उस समय में 38 विधायक खड़े होते हैं उसमें, उसके समर्थन में तो 38 से ज़्यादा भी खड़ा हो सकते हैं। तो समर्थन में जब खड़ा होंगे तो मूव यदि एक्सेप्ट हो जाएगा तो एक्सेप्ट होने के बाद चूँकि उन पर अविश्वास प्रस्ताव लग गया तो स्वयं अपने आप उनको पद, उनके आसन पर से हटना पड़ेगा और पुनः मतदान होगा। मतदान प्रक्रिया के तहत चूँकि 128 माननीय विधायकों का समर्थन प्राप्त है एनडीए सरकार के और राज्यपाल के यहाँ लिखित रूप से वो दिए हुए हैं, सारे के सारे विधायक को जो उपलब्ध रहेंगे वहाँ पर मतदान होगा और मतदान से उनको बहुमत के आधार पर तब हटाया जाएगा। लेकिन चूँकि bihar विधानसभा के सबसे गरिमामय पद होता है अध्यक्ष पद, और चूँकि समाजवादी नेता थे तो हम लोगों की आशा और उम्मीद थी कि वह नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे देंगे, लेकिन इस्तीफा नहीं देना मैं समझता हूँ। अब इस्तीफा देते तो इनकी, इनकी समाज में सम्मान बढ़ता, इनके दल का बढ़ता, पद की गरिमा बढ़ती, तो इस्तीफा दे देते तो, लेकिन नहीं इस्तीफा देना हो सकता है आला कमान का आदेश हो तो उनके आला कमान का आदेश हो तो हो सकता है जो बात बदलती, लेकिन कोई भी संस्था नियम के अनुकूल चलती है तो नियमानुसार विधि सम्मत इनको हर हाल में जिस समय मतदान होगा उनको हटना ही पड़ेगा।
एक ये सवाल ये भी आ रहा है कि कई बा-, बातों को ये कहा जा रहा है कि बहुत कम मार्जिन है और खेला होने की संभावना है, तो क्या इस बात की जानकारी शायद उनको है इसलिए व-, इस वजह से वो नहीं कह रहे हो?
अब देखिए, दिन में अब तो सपना देखना कोई गुनाह नहीं है।
मार्जिन तो बहुत कम है।
लोग दिन में सपना देखते हैं, लोग कुछ ख्वाब देखते हैं, तो सपना देखना ख्वाब देखना कोई गुनाह नहीं है।
जो जिसकी सरकार bihar में हो, जिसकी सरकार भारत सरकार में हो, और उसकी सरकार गिर जाए तो दुर्भाग्यजनक बात है सपना देखना। इसलिए इस तरह की बातें मैं नहीं समझता हूँ कि कहीं कुछ है। सारे के सारे इंटैक्ट है सारे विधायक, जिससे जैसे कि हमको मालूम है, और सभी कोई आएंगे और बहुमत के आधार पर अविश्वास प्रस्ताव पारित होगा, इनको हटाया जाएगा।
पिछली बार 2022 में आप ही डिप्टी स्पीकर थे, विजय सिन्हा को हटाने की बात हो रही थी, तो उस वक्त भी कुछ ऐसा ही हो रहा था, उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया था। क्या इस बार फिर किस प्रकार का कोई संवैधानिक संकट आ सकता है?
उस समय भी, भी बहुत सारे चर्चाएं हुई, बहुत सारी बातें हुई, लेकिन जब सदन चलने लगा तो स्वयं देखे, जो चूँकि देखे कोई भी लोग बोलने से पहले नियम से बंधे हुए रह-, रहते हैं। जो नियम कहता है, नियमावली कहता है, उसी के अनुकूल चलना पड़ता है। कितना भी बड़ा पद वाले कोई हो, प्रधानमंत्री हो, चाहे मुख्यमंत्री हो, चाहे डीएम हो, चाहे पीएम हो, सब के सब लोग कानून से बंधे हुए हैं प्रजातांत्रिक देश में। इसीलिए सब कोई नियम के अनुकूल होगा, जो विधि सम्मत है उसी के अनुकूल अध्यक्ष जी को भी चलना पड़ेगा, उपाध्यक्ष को भी चलना पड़ेगा। इसलिए कहीं कोई कठिनाई नहीं है, मतदान से ये स्वयं हटेगा।
अगर अध्यक्ष पद पर रहते हुए वो नहीं हटते हैं तो उस स्थिति में आप लोग क्या करिएगा?
ये ऐसा, ऐसा नहीं होता है। कानून नियम, नियम सबसे बड़ी चीज़ होती है। चूँकि 179 जो नियम है, अनुच्छेद है, उस स्पष्ट शब्दों में है, चूँकि उसके विरुद्ध में अविश्वास प्रस्ताव आया हुआ है। मान लीजिए हम, हम पर केस है कोई, हम ही कुर्सी पर बैठ के हम ही जजमेंट करते रहे तो फिर न्याय क्या मिलेगा? तो ये तो सीधी बात है कि चूँकि नियम में है इसलिए उनको हटना ही पड़ेगा। वो हो सकता है किसी दबाव में बोल रहे होंगे, और ये, ये अपने से इस्तीफा देते तो बड़ी सम्मान बढ़ता इस पद का, उनका भी सम्मान बढ़ता।
चले बिल्कुल, तो हमारे साथ महेश्वर हजारी जो कि डिप्टी स्पीकर थे और तमाम बातों को इन्होंने अपने रखा है।
थे नहीं है।
और अब जिस प्रकार से फ़िलहाल bihar विधानसभा अध्यक्ष awadh bihari choudhary को इन्होंने कहा है कि अगर नियम जो है उसी नियम से इनको चलना पड़ेगा। मनीष फाउंडेशन के साथ नमस्कार।